हेलो फ्रेंड्स गुड इवनिंग वेलकम वेक टू माई न्यू ब्लॉग आप सब बहुत अच्छी होंगे आप लोगों की दुआउं के वज़े से मैं भी बहुत अच्छी हूं और देखो वो क्रिशु पीछे डांस कर रहा है थे क्रिश्यों फ्रेंड्स का हेलो तो बोलो आझा अजह यरो मょुत तो तो मस्ती एसी घरने वे और यह थे पूर दिन कुछ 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 ना कुछ कैसे बोला था आपने मैंने पहले मैंने बोला था कि happy teachers day और मैंने second बोला था this gift for you ये भी बोला था I have surprise for you वो I have surprise for you और teacher ने प्यार कर दिया कैसे प्यार किया teacher ने ओ माई गडड़ और आपने प्यार नहीं किया teacher को किया था नहीं किया बर्ण बनाया जाए कुछ अलग बनाया जाए तो बर्सात के मौसम में हमारे यूपी क्यूंकि हम लोग यूपी से हैं तो हमारे यूपी में फरे खाये जाते हैं तो वह बनाने जा रहे थे तो सोचा कि आप लोग के साथ भी रेcept impose करते हैं द्ट्रेकि बहुसे लोगों को नहीं भी पता होगा तो बनाते और दिखाते हैं आप सब आप्षे यह इस ब्लोग में अफिस से यह क्या लेकर आयों जो मिन और रोल्स है बट फरा बनाने जा रहे है या फिर यह खाएगा कौल जो पापा जी खाएगा जो पापा जी खाएंगे बिटा पाइगे बच्चे चिप्स ने खाते यह टीध दिखाऊ जार यह ऐसी हो जाएंगे जो बच्चे चिप्स और और कित-केट खाते ना उनकी प्यास जासे आपके हो गए तो फाइनली पती देश पी आचुके हैं एक्षिली होता गया है मेरे साथ की कोई होता नहीं है शूट करने वाला वीडियो को घर पे वह तो वीडियो सूट कर दे तो अभी आख किया है यह अपना खाने में लग चुके है अभी शूट कर देंगे तो चलो फिर वीडियो कुछ कहना चाहरा है हां यह दादी जी यह दादी जी दादी जी भी बैठी हुई है यहां पर आपको दिखाते हैं फिर आप पॉमेंट में जरूर बताना कि आपको कैसे लगे ओक्षे इनको देखो यह अपने इंतजामें लग गए पहले यह खाएंगे उसके बाद सूट करे बढ़ा चाहलो करेंगे कि पहले मुझे कुछ खाने दो तो अबने की चलो कोई नहीं पहले आप खालो फिर हम लोग भी कुछ थोड़ा मुड़ा खा लेते हैं उसके बाद मिलते उसके बाद रेसिपी सूट करेंगे छलो है मिलते हैं अपको थोड़ी देर में इत्था यहां और फिर की तो दिखाते हैं आपको थी पहले गए कि शारी सवारी दिखाते हैं कि यह यूज होता है यह चने किदाल जो सुबह भी वाई थी में सुबह भी विगो दी थी आप अपने हैं साब से क्वाइटी अपनी ल किसे तको बनाना है तो आप डाल कि अमयूटा यह को बांटल करें उतिता हैं तो आप टू पहले कि टोह ऑन्सविड़ाय यह दोर्के रखने और इन आप प्राट बताएंगे तो पहले जार को पीषणा होता है चाह Αंक हमने ज़ार में डाल लेसन डाला हुआ है और हरी मिर्च है तो पहले पेस्ट बनाते हैं फिर आप लगाए यह फिर आप से मिलते हैं तो सबसे पहले इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी हीन, क्योंकि हीन से टेस्ट भी अच्छा आता है, क्योंकि चने की डाल है तो इसमें हीन डालना बहुत ज़रूरी है, और उसके बाद फिरिसमें डालेंगे लाल मिर्च, क्योंकि हरी भी डाल चुके हैं तो इसमें स्वादानुसाल नमक जितना आपका टेस्ट आप अपने हिसाब से डालना यह हमारा टेस्ट है, तो हम अपने हिसाब से डालते हैं इसमें इतना ही मिलाएंगे, क्योंकि अलड़ी हमने इसमें लैसन, हरीमेज, और लिए नमक यह सब कुछ जाल दिया है, यह सारा हम अपने हाम इसमें की आट आटा गेहूं का यह पाहिए यह आटा है हमें आटा इसा में पहले इसरह, लके मल रख लिया था तो इसको आम लोग आगेम में च्छे, मल डिख लिया ता यह तो बहुत हेलदी और बोध अगर आपको टेस्ट बढ़ाना है तो आप फ्राई कर सकते हो हम लोग करते हैं तो चलब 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 बनाना सुरू करते हैं फिर आपको दिखाते हैं कैसे बनाते हैं तो सबसे पहले पानी बोल पानी बनाते हैं तो ऑसे बनाते हैं कि पानी बोल बनाते हैं तो थोड़ा सा आठाम देखें चोटा सा ज्यादा नहीं चोटा सा आटा आमने लिया और इसके बाद इसको बेल लेते है इसको बेल के लोग चावल के आटे के भी फरे बनाते हैं तो इसको इसमें इस से फरे बेल करना होता है कुछितव इसको अच्छी से नहीं तो इसको इसमें खानेंगेगा ह vistika में तो इसको अँश्याड़ को अब यहाड़ा दिन स्टिव हैं नमक डालके इसको हुदें अगर आप Pas itself ब्रि चीद सा लगे गा अजिए तो इस वज़े से इससे करके बाउन करते हैं यह से genau इसको ऐसे करके ऐसे करके बंद करते हैं उस से करके यह सिरी बनाते रखेकाएं पानी पाशाल बना Tapi रख लेते हैंदम की आख मुपट बना स्परफ़ में डूल productive के बना फिल्या में है पानी बॉइल हो रहा है तो इसको बनाती है रख लेका है तो एक बार में चार से पांच तो बॉइल होई जाते हैं तो इसको ना अच्छी से भरके और अच्छी से बढ़ना एक चीज का आप लोगों को खास घ्यान अगना है कि इसको बना के ज्यादा देर पहले नहीं रखाए क्योंकि ताल में आप नमक मिला हुआ है तो फिर ना जाल पानी चोड़ देगी और अगर दाल पानी चोड़ दिया ना तो फिर आप यह आप से बने लिए खुलने लगे तो आए तो देखो हमारा पानी बॉइल हो चुगा ऐख्याऊ टाल के लोगें फैरिम यो इसको ना भी अच्छी से बनने थे हैं यह अ कर पाने तो इसको ना भी आपको अच्छी से बॉल अब यह देखो यह अच्छे से बॉइल हो चुके हैं क्योंकि यह सारे खुद से ही उपर आ गए हैं अब इनको ना अच्छे से अइसे निकाल के और थंडे होने के लिए इनको इसमें रख देते हैं अब यह अच्छे से जब थंडे हो जाएंगी ना अब तो अब तो अब तो अब तो कि गरम है अब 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 आप इनको कट करो गए ना तो यह बहुत गरम है अब इनको अच्छे से यह बॉयल होके है अच्छे से बाडी बहुत खोड़ता को अगरम है आप जब आप दूसरे फरेवना के आप इसमें डालेंगे और इनको थंडे होने के लिए रख देंगे जब यह अच्छे से थंडे हो जाएंगे फिर आपको बताते हैं कि इनका क्या कर अब पूरे ठंडे हो चुके अच्छे से तो मैंने अला गलाक बरत में ताकि जल्दी धंडे हो जाएं यह दुबारा से बॉयल कि थी वह बले यह तकि जल्दी से थंडे हो जाएं तो फिर इनको ना ऐसे छोटे-छोटे पायट में ऐसे कट करना होता है एक इतने इतने बड़े- कि अच्छी से बॉइल हो जाएंगे ना पर यह आसानी से देखो कट हो जाएंगे जब मारा फ़रा पका होगा तो यह ऐसा रहेगा अंदर से देखो अच्छी से इनको कट करके कि ऐसे सब को काटके अच्छे से कि इतने पीस आपके अपने अकॉरडिंग जितना बड़ा आपको कट करना है आप कर सकते हो हम लोग छोटाचोटा इसलिए कट करते हैं ताकि खाने में आसानी रहती है तो इनको सबको अच्छी से हो जाताँ प्र मिलते हैं जूर अच्छी से कट करके अशी तो काने में ऐसे फ्रय हम प्रेफर करते हैं सरसु का लिखते हैं आपको जो मन करें और डालेना है आपको तो अच्छा लगे रिफाइंड ऑल या फीर जो भी आप कहाते हैं वह रहाए जाले आप तील हम और अब तेल अपनी डालेंगे जीर पाद नालने में में शपतकर कों हटां कि यह प्याद हमने तो उभ्षा रखता होता है यह तो आपको तसुरीमें एक से बारीं परेती है कि अधिवा अब तो प्याज हमारा अच्छी से फ्राइए हो चुका है अब इसमें डाल लेते हैं इसमें टेल में ही डाल लेती हूँ आपको मसाले के साथ डाल देना पर मैं तिरिसमें डालती है घटा हुआ कमाटा है इसमें डालें नम्मा यह हमारे पास मसाले यह नम्मा खाये यह सब्जी मसाला है यह लाल मेचो और यह धनिया पाउडर है सब्दों को एक यह करके इसमें डाल देते हैं अब मसाला अच्छे से पते जाएं और इसमें एक चीज़ा डालते हैं इसमें एक चीज़ा डालते हैं एक पैकस मायगी मसाला इससे न थोड़ा सा फ्लेवर और धी अच्छा आता है आप को भी ट्राई करना खीमा के मायह माल कखना। जाले से प्लेवर अच्छे से भूनने की, सभवा देते हैं न भूर रहा है, बहुत दखनेजाए, बहुत करना ऑफ्टा करों does दो होड़ा डालों सब्सकोल है मसाला रहा हमारा बहुनीड दूसका करना है वाक पाप नगी मसाला है तो अच्छा है तो अच्छा आता है तो अच्छे से भूने लेगे तर तक हमारी तमाटर पक मिन जाते हैं तब तक हम इसको अच्छे से भून लेते हैं मसाला हमारा भून चुका है इसको दो मिनट और भूनेंगे ऐसे तो अलमोस्त देखे आल पूरा सेपरेट हो चुका है बड़ फिर भी इसको थोड़ा सा दो मिनट और भूनने के बाद फिर अगर आपको समझ बन आये क्योंकि अब इतना अच्छे से वीडियो बन नहीं पा र थोड़ा सा और वैसे तो देखी आपको दिख रहा होगा अच्छे से फ्राइब हो गया है अच्छे से तूंगूरा चुपरेट हो गया है तो अब इसमें यह हमने फरा कट करके रखे देना अभी इसमें डाल देते हैं कि यह एक एक अपर सारी पराइज में डाल देते हैं आज इसको अच्छी से मिक्स करना है अच्छी से प्राइज करना होता है ताकि मसाला कमें निल जाया कि दूसने कि यो उसके अच्छे की का अब या अल्मोस्स एक थिन बस्कोम दू मिन अच्छी से प्राइज करेंगे ँगा कि मसाला अच्छी से मिल दिया हमाई वैदी हो जच्छी हो चुकें आप इन देखें यह ऐसे हो मन ये रेडी हो चुके हैं देखे अब आर्परेवी ने आपको भी दिखाएंगे कि सब कैसे लगे अब सब कर देख्या हो आपी देख को मुंदी लैव बता ही कैसे बने है की है क्यों बता हो चलो कर दो कैसे बने है बता हो बहुत अच्छी बने हैं चलो बताओ अच्छ हाँ सॉरी धनिया नहीं खाते न कोई नहीं आया अलग दे देंगे आपको अच्छी बने हैं सच में पापा बताएंगे कि फराप बने कैसे हैं बहुत बढ़ी है बने हैं ममी का बहुत दिन से मन था कि फरा खाने वरसात का मौसर में फरा बनाओ तो आज फ्लिघ करना और आप लोग देख लीजिए और जरूर ट्राइए कैसे बने और आप लोग भी कोमेंट में बताना गी आप लोग मिलते हैं आपको कल के एक नए व्लोग में तब तक के लिए बाई